हेलो दोस्तों, welcome back to our channel corporate Kahani. तो दोस्तों आज मैं बात कर रहा हूँ कि TCS की जो ऑनबोर्डिंग होती है उसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगते हैं। तो गाइज़ आपको जैसा कि मालूम है जो लाइक नॉन Freshers हैं, जो एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट हैं या लेटरल हायर्स हैं, उन लोगों की ऑनबोर्डिंग की रेट तो काफ़ी शिफ्ट कर गई कर दी गई है। कई लोगों की नवंबर में है, कई लोगों की दिसंबर में है। तो लेकिन गाइज़ जो आपके Freshers हैं डिजिटल या निंजा वाले, इन लोगों की जो ऑनबोर्डिंग है वो धीरे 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 हो रही है। तो काफ़ी जो डिजिटल वाले हैं लाइक सिक्सटी सेवेंटी परसेंट उन लोगों की ऑलमोस्ट लाइक ऑनबोर्डिंग हो गई है। जिनकी नहीं हुई है अगस्त एंड तक या सितंबर फर्स्ट सेकेंड वीक तक uh, हो जानी है। तो गाइज़ यहाँ पर सवाल आता है कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे जब आप वहाँ पर जाएंगे ऑनबोर्डिंग के लिए। तो ये वीडियो उनके लिए भी यूज़फुल हो सकता है जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं। आज नहीं तो कल आपको ये डॉक्यूमेंट्स का जुगाड़ करना पड़ेगा। इसके अलावा गाइज़ उन लोगों के लिए भी यूज़फुल हो सक होगा जो कि Freshers हैं, उनके लिए तो हंड्रेड परसेंट ये डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए ही चाहिए। तो गाइज़ जो सबसे पहला डॉक्यूमेंट लाइक आपको के पास होना चाहिए वो है print out of the offer letter. क्योंकि जो गाइज़ अभी जो ऑनबोर्डिंग ज़्यादातर हो रही है वो Offline हो रही है, तो आपके पास ऑफ़र लेटर जो आपको मिला है उसका प्रिंट आउट होना चाहिए। तो जैसे ही आपको ऑफ़र लेटर मिलता है तो एक बार आप प्रिंट आउट इसको करवा लें और वो आपको काम आ जाएगा। एक दो कॉपी करा लें मेरे ख्याल से, एक कॉपी अपने पास रख लें एज ए प्रूफ, कभी यूज़ हो सकता है, और एक कॉपी आपको कंपनी ले जाना है जब आपकी ऑनबोर्डिंग होगी। तो ऑफ़र लेटर हो गया। और एक वन एप्लीकेशन फॉर्म होता है जो आपको एचआर भेजता है या फिर आप अपने पोर्टल पर जो आपका आई बिगिन पोर्टल वहाँ से भी आपको मिल जाता है। तो वो एक आपको प्रिंट कराना है, तो वो उसमें प्रिंट करा के उसको फिल करके रखना है। इसके अलावा गाइज जो बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है आज के दौर में वो है लाइक आपका वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट। अगर आपके पास पहले से है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो आरोग्य सेतु ऐप आपको मालूम ही होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उस पर जाएं और उस चीज़ को डाउनलोड कर लें, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्योंकि अगर आपके पास ये वाला नहीं है तो कई लाइक बिल्डिंग्स में ये लोग अलाउ नहीं करते हैं, ये लोग पहले चेक करते हैं। तो इसका भी आपको प्रिंट लेना है और ये भी आपको वहाँ पर मांगेंगे, ये डॉक्यूमेंट वहाँ पे रिक्वायर्ड है। गाइस जो केवाईसी होता है, लाइक केवाईसी डॉक्यूमेंट्स जिसको बोला जाता है बैंकिंग बैंकिंग वाले टर्म में, नो your customer, but उसी को मैं यहाँ बोल रहा हूँ कि उसी अंदाज में, ताकि आप लोगों को ज़्यादा समझ में आए। तो उसमें आता है पैन, आधार और डीएल। ये तीनों गाइस आप ज़रूर लाइक ज़ेरॉक्स करा के रख लें।
ये भी वहाँ पर यूज़ होगा। क्योंकि गाइज़ क्या होता है ना कि अगर आपके पास ये तीनों चीज़ें नहीं रहेंगी तो वो लोग आपको मतलब मना भी कर सकते हैं कि आप बनवा के लाइए या जल्दी से कीजिए, इस तरह से आपको बोलेंगे। तो बेटर है कि आप इसका भी प्रिंट आउट ले लें, ऑलमोस्ट सबके पास ये चीज़ें होती हैं। तो इसके अलावा गाइज़ जो TCS है वो पासपोर्ट भी मांगती है कई केसेस में, पासपोर्ट भी आपके पास होना चाहिए। अगर आपके पा, पास पासपोर्ट है प्रेजेंट में तो वो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप अप्लाई करके एक रिसीट ले लें कि मैंने पासपोर्ट अप्लाई कर दिया है, तो उससे भी आपका काम चल जाएगा, वहाँ पे आपसे और ज़्यादा सवाल नहीं पूछे जाएंगे। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट थे। इसके अलावा भी डॉक्यूमेंट्स हैं जो मैं आपको बताता हूँ आगे वीडियो में। उसमें गाइज और एक और चीज़ जो मांगते हैं आजकल, वाइट बैकग्राउंड में फ़ोटोग्राफ्स, ये भी मांगा जा रहा है इधर से ऑनबोर्डिंग में। तो आप एक दो पाँच दो चार जो भी मतलब फोटोग्राफी अपनी करवा लें जिसमें वाइट बैकग्राउंड हो, तो वो भी आपको वहाँ पर यूज़ हो जाएगा, वो मांग लेंगे तो आप उनको दे पाएंगे। और इसके अलावा गाइज यूएएन कार्ड होता है। यूएएन कार्ड जिनको मालूम नहीं है, जो नए हैं उनको ये, उनको मैं बता दूं कि अगर आप किसी कंपनी में काम करते हैं तो आपका एक यूएएन नंबर जनरेट होता है। वो यूएएन नंबर लाइक आपको दिया जाता है ताकि जिससे आपकी जो लाइक पीएफ इधर से कंपनी आपको पे कर रही है उसका रिकॉर्ड उसमें रखा जाता है, इनकम टैक्स वगैरह जो आपका डिडक्ट होता है वो सारे रिकॉर्ड्स वहाँ पर होते हैं। तो ये गाइज Freshers के लिए तो नहीं है, क्योंकि Freshers का ज़्यादा इसमें लाइक रोल नहीं होता है, क्योंकि Freshers के पास यूएएन हिस्ट्री भी नहीं होती है, उनके पास ना को, कोई लाइक जॉब्स होते हैं पहले, तो उस उनके लिए रिक्वायर्ड नहीं है जो, लेकिन लेटरल हायर्स हैं उनके लिए ज़रूरी है। यूएएन कार्ड आप डाउनलोड कर लें, ईपीएफओ पोर्टल पर जाएंगे तो आपको वहाँ पर मिल जाएगा। इसके अलावा गाइज आपको सर्विस हिस्ट्री जो आपने पहले काम किया है, अगर आप लेटरल हैं तो आपको वो सर्विस हिस्ट्री का भी आपको एक प्रिंट आउट ले लेना है। ये भी वहाँ पर आजकल मांग रहे हैं, ये हमारे टाइम में तो नहीं था लेकिन अब ये चीज़ें भी मांगी जा रही हैं। इसके बाद गाइज जो लेटरल है उनसे एक और चीज़ पूछी जा रही है, वो पूछा जा रहा है रेजिग्नेशन एक्सेप्टेंस लेटर। तो अगर आपको आपकी कंपनी ने रेजिग्नेशन, resignation एक्सेप्टेंस लेटर दे दिया है या सर्विस सर्टिफिकेट दे दिया है, कोई भी चीज़ एक्सपीरियंस लेटर दे दिया है, तो आपका काम यहाँ पर इजीली हो जाएगा। अगर आपको नहीं मिला है या आपने रेजिग्नेशन डाला था लेकिन वो एक्सेप्ट नहीं हुआ, इस तरह का प्रूफ आपके पास नहीं है, तो आपको बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। अगर आप किसी कंपनी में अभी Notice Period सर्व कर रहे हैं तो ये वाला काम रेजिग्नेशन एक्सेप्टेंस लेटर या फिर सर्विस सर्टिफिकेट, ये वाला चीज़ जल्दी से जल्दी ले लें, नहीं तो आप इसमें बहुत बड़े प्रॉब्लम में फंस जाएंगे, वो आपको आपके ऑनबोर्डिंग के डेट को आगे भी बढ़ा सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप हमेशा ध्यान में रखिए। अगर आप किसी और कंपनी में भी जा रहे हैं, कभी भी कहीं भी जा रहे हैं, तो रेजिग्नेशन, resignation एक्सेप्टेंस लेटर या फिर आपका जो सर्विस सर्टिफिकेट है वो आपके पास होना ही चाहिए, अदरवाइज़ आप दिक्कत में फंस सकते हैं। एक फॉर्म 9 होता है, वो भी आपको ले लेना है, वो भी आपको लेके जाना है अपने साथ। और इन सब के बीच एक और चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है TCS के ऑनबोर्डिंग के लिए, बाकी कंपनीज में नहीं पूछा जाता है, वो है गैप सर्टिफिकेट। अब गैप सर्टिफिकेट क्या होता है दोस्तों, मैं उसके बारे में थोड़ा आपको बता दूं। गैप जो होता है आपके करियर में हो सकता है किसी भी रीज़न से, कई लोग प्रिपरेशन करते हैं गवर्नमेंट जॉब्स की, कई लोग आई I T J E की प्रिपरेशन में लगे रहते हैं या फिर मेडिकल नीट वगैरह की प्रिपरेशन में। तो अब होता क्या है कि आप अपने ट्वेल्थ किया, उसके बाद आपको गैप हो गया एक साल का, दो साल का, तो मैक्सिमम TCS में दो साल का ही गैप कंसीडर करते हैं। अगर आपका दो साल से तीन साल, दो साल तीन साल से ज़्यादा गैप रहेगा तो आपको TCS वाले एंटरटेन ही नहीं करेंगे, आपको joining letter या ऑफर लेटर वो भेजेंगे ही नहीं। तो अगर आपका गैप है लाइक एक साल या दो साल तीन साल, उस गैप को जस्टिफाई करते हुए आपको नोटरी के पास जाना है। नोटरी मतलब एक लॉयर होता है जो कि आपको नोटिफाई करता है कि एफिडेविट बना के देता है कि आपका गैप किस रीज़न से हुआ, उसमें वहाँ पर लिख देता है वो। को वेरियस रीजंस हो सकते हैं, आप वहाँ पर अपनी बीमारी या फिर जो भी आपका रहा या प्रिपरेशन कर रहे थे I T J E का या नीट का, जो भी आपका रहा था प्रॉब्लम या फाइनेंशियल इशू था, क्या था नहीं था, वो सारी चीज़ें आप उस पर मेंशन करवा सकते हैं और आपको वो आपको ऑनबोर्डिंग के टाइम पर सबमिट करना पड़ता है। अगर इसका आपको फॉर्मेट चाहिए तो आप मुझसे लाइक कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं कि कैसे लिखना है, क्या करवाना है, तो उस पर भी मैं एक वीडियो आपको लिए क्रिएट कर दूंगा, आपको चाहिए तो। अदरवाइज़ आप ऑन लाइक ऑनलाइन सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा कि गैप सर्टिफिकेट कैसे बनाया जाता है, किस फॉर्मेट में बनाया जाता है और क्या चीज़ें वहाँ पर लिखी जाती हैं। अगर आप बड़े सिटी से हैं लाइक दिल्ली से, बेंगलोर से, हैदराबाद से, तो यहाँ पे मोस्टली आप जाएंगे किसी भी लॉयर के पास जो कि नोटरी है, तो वो आपको इसका फॉर्मेट उसके पास पहले से होता है, वो तुरंत आपको बनाकर दे देगा। तो गाइज़ यही सारे डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए आप जब जा रहे हो अपने ऑनबोर्डिंग के लिए TCS में। तो यही था गाइज़ आज का वीडियो। और गाइज़ अगर आप हमसे वन टू वन कंसल्टेशन चाहते हैं किसी भी रीज़न से, कोई दो कंपनी के बीच के ऑफ़र को कंपेयर करने के लिए, इसके अलावा गाइज़ अगर आपको कोई करियर गाइडेंस चाहिए या फिर कोई रिज्यूमे बिल्डिंग में आपको हेल्प चाहिए या फिर कोई लिंक्डइन में आपको प्रोफाइल में कुछ आपको इन्हांसमेंट करना हो, तो आप हमसे इस लिंक पर वन टू वन कंसल्ट कर सकते हैं। इस पर मैं आपको अच्छे से गाइड कर सकता हूँ। आप हमारा topmate पेज जाकर भी देख सकते हैं। तो काफ़ी लोगों को मैंने हेल्प करने की कोशिश की है, वो लोग काफ़ी सेटिस्फाइड भी रहे हैं। तो यही गाइज़ मैं यहाँ चाहता हूँ कि आप लोगों की हेल्प अच्छे से हो जाए, आप मिसगाइड ना हो। तो इसके अलावा गाइज़ अगर कोई ऐसा डाउट है जो आप पब्लिकली पूछ सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। अगर मुझे पता होगा उसका आंसर तो मैं आंसर देने की कोशिश करूँगा। अगर मुझे नहीं पता होगा तो कोई और जिसको पता होगा वो इस चैनल को देख रहा है तो वो भी वहाँ पर आंसर आपको दे सकता है। तो गाइज़ मिलते हैं अगले वीडियो में, जानते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। Thanks for watching, bye bye.